मुझे याद है कि जब मैं छोटा था तब मैं इस टीवी शो को देखता था और मेरी ये सबसे फेवरेट सीरीज होती थी और आज भी मुझे उतना ही ज्यादा पसंद है। और इसीलिए आज ऐसे अमेजिंग फैक्ट्स और बातें आपको DORAEMON के बारे में जानने मिलेंगे जो शायद ही आप जानते हो। So let's see ten unknown fact about Doraemon. Number ten, Doraemon is a factory rejected toy. हम सभी ये जानते हैं कि DORAEMON एक रोबोट था जो कि फ्यूचर से भेजा गया था नोबी फैमिली में ताकि ये nobita की मदद कर सके, और उसको भेजने वाले nobita के ग्रेट ग्रेट ग्रैंडसन थे जिनका नाम सेवासी था, जिन्होंने इसे भेजा था। दरअसल सेवासी एकमात्र ऐसे इंसान थे जिन्हें फैक्ट्री में रिजेक्टेड किए हुए टॉयस मिलते थे। Number nine, Doraemon has a ears. जब DORAEMON ओरिजिनली बना था तब उसमें काफी कुछ अलग था। जैसे ओरिजिनली क्योंकि वो एक तरीके से बिल्ली ही था तो उसके पास भी दो लंबे कान थे, लेकिन चूहे की काटने की वजह से उसे अपना कान खोना पड़ा था। Number eight, Doraemon was not always afraid of mice. Doraemon एक रोबोट था इसलिए जाहिर सी बात है कि उसे चूहों से डर लगेगा ही, लेकिन असल में डर तब शुरू हुआ जब एक चूहे ने उसकी दोनों कानों को काट लिया था। Number seven, Doraemon originally colour in yellow. Doraemon की एक बहन थी डोरामी और जिसका कलर येलो था और इसलिए ओरिजिनली DORAEMON का कलर भी येलो ही था। लेकिन आपने देखा होगा कि उसके रोने की वजह से वो ब्लू में बदल गया था क्योंकि उसकी कान को एक चूहे ने काट लिया था, इसलिए। Number six, Doraemon name. Doraemon का नाम दो शब्दों से मिलकर बना है। पहला डोरा जिसका मतलब है स्ट्रे, अगर मैं आसान शब्द में कहूँ तो जिसका मतलब है कि स्ट्रे कैट, और इमोन का मतलब है मेल यानी कि पुरुष, और अगर हम दोनों को मिलाए तो जिसका मतलब है एक male stray cat, as simple. Doraemon का फेवरेट फूड जो ज्यादातर उसे पसंद था वो था पेस्ट्रीज, जो शायद DORAEMON को सबसे ज्यादा अच्छे लगते थे। Number five, Doraemon has a sister who is stronger than him. Dorami Doraemon की यंगर सिस्टर थी जो कि DORAEMON से दो साल छोटी थी, लेकिन डोरामी के पास ज्यादा पावर थी DORAEMON की अपेक्षा, क्योंकि सबसे पहली बात तो डोरामी एक एडवांस रोबोट थी जो दस हजार एचपी पावर को प्रोड्यूस कर सकती थी, लेकिन DORAEMON सिर्फ एक सौ उनतीस दशमलव तीन एचपी प्रोड्यूस कर सकता था। Number four, Doraemon is born on September three two one one two. Doraemon का जन्म यानी कि उसको जब बनाया गया था तब साल था दो हजार एक सौ बारह और दिनांक तीन सितंबर। Number three, Doraemon magic number is one two nine three. Doraemon की हाइट एक सौ उनतीस दशमलव तीन सेंटीमीटर है और उसका वेट एक सौ उनतीस दशमलव तीन के जी है। साथ ही साथ उसका सरकमफरेंस एक सौ उनतीस दशमलव तीन सेंटीमीटर है और वो मैक्सिमम एक सौ उनतीस दशमलव तीन किलोमीटर पर आवर की रफ्तार से भागता है अगर वो डरा हुआ होता है, और एक सौ उनतीस दशमलव तीन मैक्सिमम जंप कर सकता है और उसके पास मैक्सिमम पावर एक सौ उनतीस दशमलव तीन एच पी तक की ही है। और उसका बर्थडे यानी कि जन्मदिन सितंबर तीन दो हजार एक सौ बारह को आता है, यानी अगर हम इसको लॉजिकली देखें तो बारह नौ तीन को पड़ता है, जिसकी वजह से बारह सौ तिरानवे यानी एक दो नौ तीन DORAEMON का मैजिक नंबर माना जाता है। Number two, Mi Chan is Doraemon love interest. Mi Chan और Mini to Doraemon is like Shizuka to Nobita. लेकिन क्या आपको पता है कि मी चैन ओरिजिनली एक मेल रोबोट के रूप में इंट्रोड्यूस किया गया था, फिर वो बाद में वापस एक फीमेल कैरेक्टर के रूप में दर्शाया गया। नंबर वन, दो 2008 में doraemon को जापान में anime एम्बेसडर के रूप में घोषित कर दिया गया था ताकि जापानीज anime को वर्ल्ड वाइड प्रमोट किया जाए, और ऐसा हुआ भी। 2013 में एक सर्वे के अनुसार जापान के जितने भी बच्चे थे उन्हें doraemon कैरेक्टर काफी पसंद भी आने लगा और फिर उसके बाद 2020 में doraemon को जापान का स्पेशल एम्बेसडर माना गया था। तो ये थे doraemon के बारे में कुछ मजेदार बातें। अगर आपको ऐसे ही एनिमेशन कंटेंट पसंद है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि मैं anime से रिलेटेड कंटेंट लाता रहता हूँ।